नमस्कार मैं डॉक्टर राजेश कुमार वर्मा, सीनियर कंसल्टेंट जॉइंट रिप्लेस्मेंट एन आर्थरस्कोपी मनिपाल हास्पिटल गाजयवाद से तो दोस्तों आज हम बात करेंगे टोटल हिप रिप्लेस्मेंट सर्जरी की या पूरा कूला प्रत्यारोपन शल्यक्रिया की total hip replacement की जरूरत हमें कुछ clinical settings में बढ़ती है जो हम लोग करते हैं जिसमें उम्र के साथ जोड का घिसना यानि की primary osteoarthritis, infection या कुछ inflammatory conditions जैसे की rheumatoid arthritis, ankylosing spondylitis या कोई पुराना infection जो की treat हो चुका है जिसके कारण से कुले का गद्दा या जिसे हम बोलते हैं cartilage वो घिस गया था और कुला का जो जोड था वो खराब हो गया था, उसमें भी हम लोग total hip replacement कंसिडर करते हैं कई बार fracture neck of femur यानि की हमारी thigh की bone जिसका उपर ball and socket joint बनता है जिसे हम कुला कहते हैं उसकी ball का fracture हो जाना क्योंकि उसकी blood supply बहुत limited होती है और अगर उम्र इस तरह से है कि already arthritis के sign है hip में तो we prefer a total hip replacement instead of replacing the ball साथ ही कई बार ऐसा दिखा गया है कि ball की blood supply कम हो जाती है और जिसके कारण से ball की हड़ी मर जाती है जिसको हम a vascular necrosis कहते हैं a मतलब नहीं vascular मतलब खून necrosis यानि मर जाना यानि की खून की कमी से हड़ी का मर जाना a vascular necrosis we are seeing many cases of a vascular necrosis in recent times क्योंकि a vascular necrosis होने के पीछे generally steroid का use या abuse देखा गया है अभी कुछ समय पहले covid virus का infection अपनी peak पे था rampant था जान बचाने के लिए doctors ने patients को steroid दिया काफी ज़्यादा मात्रा में दिया जो की जरूरी भी था research के हिसाब से the only drug which was saving lives was steroid और उसके long term side effect अब देखने को मिल रहे हैं कई young लोग avascular necrosis यानि की कुला खराब हो जाना की समस्चा के साथ अब हम OPD में देख रहे हैं कुले का जोड बदलने के लिए हमारे को उपर का cup और नीचे की ball दोनों चीजें बदलनी पड़ती हैं इसमें दो तरह के कुले आम तोर पे हम लोग use करते हैं जिसमें एक cemented होता है जिसमें की हम bone के साथ कुले के prosthesis को cement की मदद से जोडते हैं और दूसरा होता है uncemented जहां पर हम कुले को वैसे ही डाल देते हैं and over a period of time कुछ समय के बाद वो prosthesis जो कुला होता है नकली वो bone के साथ bond बना लेता है cemented total hip replacement generally वहां करा जाता है जहां bone quality बहुत अच्छी नहीं होती जो कि usually वृद्ध लोगों में elderly लोगों में देखा जाता है young लोगों में जहां पुराना infection हुआ हो या कोई inflammatory process चल रही हो या avascular necrosis हो गई हो और कुला बदलने की जरुरत पड़े पर bone की quality बहुत अच्छी है तो हम लोग वहां पर uncemented total hip replacement ही consider करते हैं uncemented total hip replacement की generally life ज़्यादा होती है cemented hip replacement की life थोड़ी सी कम होती है usually uncemented total hip replacement आपको 25 से 30 साल की pain free functional life देने में काम्याब रहता है cemented total hip replacement 15 से 17 साल तक एक pain free life देने में काम्याब रहता है को अगर कुले में कुले के जोड में दर्द है डॉक्टर को जरूर दिखाईए क्यूंकि समय के साथ खराब कुला उपर के कप को घिस्ता जाता है और joint उपर migrate हो जाता है ऐसी समस्या में जब हम total hip replacement करते हैं तो हमें उपर कप का reconstruction करना पड़ता है and a simple case gets converted into a very difficult hip replacement इसी लिए मैं आपको कुछ tips भी दूंगा जिससे आप अपने कुले के जोड को लंबे समय तक बचा के रख सकते हैं जिसमें main हमारा focus रहेगा nutrition और दूसरा exercises में regular walking is very good to preserve your joints cartilage joint के गद्धे को स्वस्थ रखने के लिए healthy रखने के लिए ज्यादा लंबा चलाने के लिए regular exercises in the form of routine walks daily paddle चलना 8000 से 10,000 steps is recommended साथ में आपके खाने में vitamins, multi minerals, protein की मातरा भी बहुत ज्यादा माइने रखती है तो दोस्तों ये बात हुई संक्षित तुम्हें बात हुई total hip replacement के बारे में अगर कुले की समस्या किसी भी तरह से आपको परिशान कर रही है तो आप अपने नजदी की doctor से या हमारे hospital में जरूर परामर्श लें आपको एकदम transparent और genuine opinion दी जाएगी ये मैं promise करता हूँ Thank you very much मैं Dr. Rajesh Kumar Verma Manipal Hospital गाजियाबाद से धन्यवाद है तो उन्यवाद चाहागी मैं घार से फुम्द्ट आपको पक्राइ़ कर रहा है